दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं उर्मिलेश। अपने अपने बाहुबली, सभी राजनीतिक दलों, खेमों, ज्यादातर, सभी तो नहीं कहेंगे लेकिन ज्यादातर के अपने अपने बाहुबली हैं, अपनी अपनी पसंद के महाबली हैं। अब अपने बाहुबली को हर कोई कहता है निर्दोष, हर कोई कहता है गुनाह की सजा पा चुके हैं, अगर कोई गुनाह किया है तो। ऐसे में सियासत क्या करे, समाज क्या करे, नैतिकता क्या करे, मर्यादा क्या करे, जस्टिस क्या करे? हमारे समाज में अगर कोई न्याय का विधान है, अगर न्याय की कोई धारणा है, तो वह इन चीजों को कैसे देखे? दोस्तों, हम इसलिए बात कर रहे हैं कि इस वक्त अपने अपने बाहुबलियों को पक्ष में जबरदस्त दलबंदी दलों के बीच दिखाई दे रही है। आनंद मोहन सिंह, उनकी रिहाई का फैसला कर लिया है वहां की मठ महागठबंधन सरकार ने, और महागठबंधन सरकार ने जिस व्यक्ति के रिहा किए जाने का फैसला किया वह गोपालगंज के उस दौर के district collector DM G Krishnaiah, उनकी नृशंस हत्या जो हुई थी, लिंचिंग जो उनकी हुई थी, लोगों ने कुचल कुचल कर जो मारा था उनको, उस बड़े भयंकर अपराध में आनंद मोहन की संलिप्तता को माननीय अदालतों ने सही पाया था और उसके आधार पर उनको कन्विक्ट किया था। कन्विक्शन पहले जो उनका हुआ उसमें उनको फांसी की सजा सुनाई गई थी, लेकिन लोअर कोर्ट की सजा को बाद के बाद में हायर कोर्ट ने आजीवन कारावास में तब्दील कर दिया। लेकिन आनंद मोहन को Bihar की मौजूदा महागठबंधन सरकार ने जो जेल मैनुअल है, उस जेल जेल मैनुअल की एक खास जो धारा है जो कहती है कि सरकारी सेवा में कार्यरत पदस्थापित किसी अधिकारी कर्मचारी की ऑन ड्यूटी अगर हत्या होती है तो उसके जो गुनहगार उसका होगा उसकी आजीवन कारावास की या इस तरह की कोई सजा को कम नहीं किया जाएगा, उसमें किसी तरह की ढील नहीं दी जाएगी, किसी तरह का उसको राहत नहीं दी जाएगी।
ये जेल मैनुअल कहता था। लेकिन जेल मैनुअल के इस पर्टिकुलर प्रावधान को ही रिमूव कर लिया है सरकार ने। और जब रिमूव कर लिया है तो आनंद मोहन सहित 27 लोग, टोटल 27 लोगों के रिहाई का रास्ता साफ। अब मैं जब आपसे बात कर रहा हूं, कुछ समय बाद हो सकता है कि ऑफिशियली आनंद मोहन की रिहाई डिक्लेयर हो गई हो या डिक्लेयर हो जाए। अभी भी वो पैरोल पर हैं, अपने बेटे की शादी में वो बाहर आए हुए हैं। कई बार के सांसद रहे हैं, विधायक भी रहे हैं, एक पॉलिटिकल पार्टी के रीजनल स्तर पर उनकी पार्टी थी Bihar पीपल्स पार्टी, उसके अध्यक्ष भी रहे, कई और पार्टियों में भी रहे। लेकिन आज उनके पक्ष में सबसे अधिक दलीलें जो दी जा रही हैं लोगों द्वारा, वो ये कहा जा रहा है कि वो तो निर्दोष थे, जी कृष्णैया की हत्या में वो बेकसूर थे, मॉब ने मारा था, भीड़ ने मारा था जी कृष्णैया साहब को, बिल्कुल बेगुनाह जो थे, बिल्कुल जिनका कोई कसूर नहीं था, सिर्फ लाल बत्ती गाड़ी पर जाते हुए एक पुलिस, एक, एक, एक अफसर को जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर किसी और जिले का है, उसको भीड़ ने सरकार के प्रतीक के तौर पे देखा और मारना शुरू कर दिया। मैं नहीं जानता कि अगर जी कृष्णैया की जगह कोई दूसरा होता वहां, क्या उसके सा-, साथ भी ऐसा ही सलूक होता? यानी जो सामाजिक वर्ण व्यवस्था है, समाज व्यवस्था है, उसमें अगर दूसरा कोई व्यक्ति दिखाई देता जिसका रुतबा होता वहां के समाज में, Bihar के समाज में, तो क्या यही घटना होती? यह मैं नहीं जानता, इसका आकलन भी अभी मैं नहीं कर रहा हूं। लेकिन जी कृष्णैया जो दलित समाज से आते थे, अपने संघर्ष के बल पर अपनी पहली पीढ़ी का वो एक अफसर और ईमानदारी से काम करने वाला आईएएस अफसर, अपने लोगों, अपने आईएएस अफसरों के बीच में बेहद लोकप्रिय, वो मार डाला गया। उसके बच्चे उस समय 5 और 7 साल के थे, दो बच्चियां, सभी बेदखल हो गए अपने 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 जगह से। वो फिर उनको उस जगह जाना पड़ा जहां से आए थे, आंध्र प्रदेश, अभी वो तेलंगाना में है। तो ये घटना हुई थी और इस घटना के कारण वो जेल में गए आनंद मोहन। तो जो लोग कह रहे हैं कि वो तो निर्दोष थे, उनको फंसा दिया गया, मॉब लिंचिंग थी, ये कोई नहीं जानता कि वो घटनास्थल पर मौजूद थे या नहीं थे। अगर किसी ने देखा हो तो वो कोर्ट में जरूर उसने साक्ष्य दिया होगा, लेकिन लोअर कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक जितने साक्ष्य दिए गए, जितनी गवाहियां दी गईं, उन सबके बावजूद यह मानना पड़ेगा कि न्याय की प्रक्रिया में वो कन्विक्ट हुए, उनको गुनाहगार पाया अदालत ने।
ऐसी स्थिति में किसी को निर्दोष कहना या सदोष कहना, किसी को गुनाहगार कहना और किसी को निर्दोष कहना, उसका मापदंड क्या हो सकता है? मापदंड सिर्फ यही हो सकता है कि अदालत ने कहा क्या। अदालत मतलब finally highest court of this this country, उसने क्या कहा और उसने जो कहा उसके हिसाब से वो आजीवन कारावास की सजा भुगत रहे थे। ऐसे में रिहाई का अगर आदेश किसी कोर्ट से आता, अपील के बाद आता, तो बात समझ में आती है, लेकिन सरकार ने पहल की और सरकार ने इस पहल का संकेत कई बार पहले भी कर दिया था कि ऐसा करने का इरादा है, क्योंकि बार-बार Bihar, Bihar की जो मौजूदा सरकार है नीतीश कुमार जी की अगुवाई में, उसके आला मंत्रियों पर, टॉप जो नेतृत्व है उस पर भी दबाव था, समुदाय विशेष से लेकर के और राजनीतिक जो लोग थे उनका भी दबाव था कि आनंद मोहन जी को रिहा किया जाए। अब सवाल इस बात का है कि आनंद मोहन को क्या राजनीतिक कारणों से रिहा किया गया है, सामाजिक कारणों से रिहा किया गया है, जिन कारणों से भी रिहा किया गया हो, हम उसके तह में जाने के बजाय आज सिर्फ एक बात पर केंद्रित करेंगे अपनी बात कि आखिर इतने सारे लोग जेलों में बंद हैं Bihar के, बीस एक हजार लोग तो शराबबंदी के दौरान शराब पीने के आरोप में बंद हैं या शराब का धंधा करने के आरोप में बंद हैं। इनमें ज्यादातर गरीब हैं, बेहद बेहाल लोग हैं, उनकी भी रिहाई पर सोचा जा सकता था। टाडा में बहुत सारे लोग बंद हैं जिनमें बहुत सारे लोग बेगुनाह हो सकते हैं। देश के, देश की बल्कि बड़ी जो महिला रेसलर्स हैं, जो पहलवान हैं महिला, जिन्होंने इंटरनेशनल ओलंपिक से लेकर के और एशियाई कॉमनवेल्थ सभी गेम्स में बड़े-बड़े पदक हासिल किए हैं, गोल्ड मेडल से लेकर और सिल्वर मेडल, तमाम मेडल पाए हैं। इन महिला पहलवानों की शिकायत के बावजूद, उनके प्रोटेस्ट के बावजूद दिल्ली पुलिस ने अब तक ब्रजभूषण प्रसाद सिंह, जो भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं उत्तर प्रदेश से और जो भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष हैं, उनके खिलाफ बदसलूकी का, सेक्सुअल हैरेसमेंट का जो इल्जाम है, उस पर एफआईआर भी नहीं हो रही है।
सजा देने की बात छोड़िए, पड़ताल कराने की बात छोड़िए, एफआईआर नहीं हो रही है। और जब मैं दिल्ली में बात कर रहा हूं आपके सामने दिल्ली से, तो दिल्ली में बाकायदे जंतर मंतर पर उन महिला खिलाड़ियों, महिला पहलवानों का जबरदस्त जबरदस्त वहां पर धरना चल रहा है। सरकार का मंत्रालय उनके बचाव में है, क्योंकि जो कमेटी बनी थी जांच के लिए उसने उनको बेदाग माना है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने लेकिन एक बड़ा फैसला किया और उसने दिल्ली पुलिस को एक आदेश दिया कि आप जल्दी बताइए, जल्दी बताइए कि क्यों एफआईआर नहीं हुआ। यह बहुत बड़ी घटना है। Bilkis Bano के जो गुनहगार थे उनकी रिहाई जिस तरह से की गई थी, उन गुनहगारों की, कन्विक्टेड लोगों की, उस पूरे प्रकरण को एक तरह से फिर से पुनर्परिभाषित करने की कोशिश की जा रही है। जेल मैनुअल में जब तक आप कोई फेरबदल न करें तब तक किसी भी क्रिमिनल की रिहाई कर दें अपनी इच्छा अनुसार, अपनी राजनीति के अनुसार, वो सब जायज है। अरे भाई, वहां भी एक कमेटी थी जेल में जो बंद लोग हैं उनकी रिहाई के लिए, और उस कमेटी में ज्यादातर लोग भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए थे, कुछ पदाधिकारी थे, लेकिन रिकमेंडेशन हुआ और रिकमेंडेशन होने के बाद जब रिहाई हुई तो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से अनेक लोगों ने जाकर और माला पहनाई, फूल पहनाया, स्वागत हुआ। ऐसा भी हुआ है। और क्या लोग भूल गए कि उड़ीसा में, उड़ीसा में जब एक क्रिश्चियन मिशनरी ग्राहम स्टेन्स और उनके दो बच्चों को जलाकर, जलाकर मार डाला गया था, और वो व्यक्ति था दारा सिंह, दारा सिंह उर्फ रविंद्र कुमार पाल, उसके घर का नाम। ये बहुत पुरानी बात है, सन 2000 के जनवरी महीने की। और उस मामले में जो कन्विक्शन हुआ दारा सिंह का, वो आज तक रिहा नहीं हुआ। रिहाई के लिए बार-बार कोशिश की, लेकिन कोर्ट ने, उड़ीसा हाई कोर्ट ने उस पिटीशन को खारिज कर दिया और 2000 के बाद से ही वो जेल में बंद है और अभी तक उसको वहां से मुक्ति नहीं मिली। किसी भी तरह की रियायत के लिए उड़ीसा सरकार ने या किसी और सरकार ने कोई पहल नहीं की। हम कंपेयर नहीं कर रहे हैं, हम बिल्कुल कंपेयर नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि ये कहना, अब भारतीय जनता पार्टी में Bihar में दो गुट बन गए हैं। एक गुट कह रहा है कि आनंद मोहन तो बेचारे हैं, उनके नाम पर politics नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव कर रहे हैं, ये चुनावी politics है, यानी उनका इशारा है कि राजपूत वोटों को गोलबंद करने की ये एक कोशिश है आरजेडी और जेडीयू की सरकार द्वारा।
दूसरा जो खेमा बीजेपी का है वो ये कह रहा है कि बिल्कुल सही हुआ है रिलीज करना, बल्कि कुछ और नेताओं के बारे में या जिनके जिनके आपराधिक जिनका एक चरित्र रहा है या स्वरूप रहा है या जो कन्विक्ट हैं उनको उनको भी रिहा करने का की मांग की जा रही है। तो बीजेपी में दो तरह की बातें बोल रहा है बीजेपी। यह भी एक चुनावी रणनीति का हिस्सा हो सकता है भारतीय जनता पार्टी के, कि एक तरफ तो यह कहा जा रहा है कि यह गलत हुआ, जो आमतौर पे क्रिटिकल जो आवाज है वो सुशील कुमार modi की तरफ से है कि यह गलत है, नीतिगत स्तर पर गलत है। लेकिन अगर आप गिरिराज सिंह की बात सुनिए, अगर आप दूसरे और नेताओं की बात सुनिए, भारतीय जनता पार्टी के बड़े-बड़े नेताओं की, तो उनकी बातों से यह साफ निकलता है कि वो आनंद मोहन की रिहाई को गलत नहीं बता रहे हैं, वो तरीके पर सवाल केवल उठा रहे हैं नीतीश कुमार की सरकार के, या उनकी मंशा पर सवाल उठा रहे हैं। बड़ी दिलचस्प बात है। लेकिन वो उत्तर प्रदेश में जो दर्जनों की संख्या में बाहुबली हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के या तो सदस्य हैं या जो उनके पूर्व में एमएलसी, एमएलए रहे हैं, कुछ अभी भी हैं, उनके बारे में बिल्कुल खामोश हैं। तो दोस्तों, क्या इस दौर में यह माना जाए कि राजनीतिक दलों में होड़ लग गई है अपने अपने बाहुबलियों के साथ खड़ा होने की? Bihar में अगर देखा जाए तो ज्यादातर पॉलिटिकल पार्टी इस मामले में या तो समर्थन में है या तो बिल्कुल खामोश हैं। सिर्फ सीपीआईएमएल ने, जो महागठबंधन का हिस्सा है सीपीआईएमएल, उसने क्रिटिकल आवाज में अपनी बात कही है और उन्होंने कहा है कि रिहाई में भेदभाव अपनाया गया है और उसका यह कहना है कि भदासी अरवल कांड के जो टाडा बंदी हैं उनको भी रिहा किया जाए कि चौदह वर्ष से अधिक की सजा काट चुके ऐसे लोगों में लोग ऐसे जो ऐसे लोग हैं वो ज्यादातर बीमार हैं, दलित, अति पिछड़े और पिछड़े वर्ग के हैं। तो ये क्रिटिकल आवाज ये हुआ है कि ये तौर तरीका गलत है सरकार का इस तरह से करने का। लेकिन ज्यादातर लोग पक्ष में हैं या बिल्कुल खामोश हैं। तो क्या हम माने कि उत्तर प्रदेश में या आपके Bihar से लेकर के gujarat तक और मध्य प्रदेश से लेकर के और I mean दूसरे और जो हलके हैं, क्या यहाँ पर राजनीतिक दलों में होड़ सी लग गई है कि चुनाव के मद्देनजर कैसे ज़्यादा से ज़्यादा बाहुबलियों को मोबिलाइज किया जाए?
क्या हर वो बाहुबली प्रोटेक्शन पा रहा है या पाता ही रहेगा जिसको दरकार है राजनेताओं की, जिसके समर्थन की, जो ऐसे समाज से आता है, ऐसे समुदाय से आता है और जिसकी उस समुदाय में इस तरह की छवि है कि वो मोबिलाइज कर सकता है वोटों को? क्या हिंदी हार्टलैंड के जो ज़्यादातर सूबे हैं वहां जो अपराधी किस्म के लोग हैं, बाहुबली किस्म के लोग हैं, क्या इस तरह का अज्ञान, इस तरह की धारणा उनकी जातियों में बन गई है कि वे उन अपराधियों को, उन बाहुबलियों को अपनी अपनी जाति का झंडा बना लिया है कि वो बताएं कि ये हमारे बाहुबली हैं? हैरतअंगेज ये प्रश्न है। तो ऐसा लगता है कि ऐसे माहौल में तो जो मारा जाएगा वो अतीक अहमद ही हो सकता है, जिसे किसी पॉलिटिकल पार्टी की जरूरत अब नहीं रह गई है। जिस तरह का ये माहौल इस समय देश में है, जिस तरह का ये समाज इस देश में है। और ये महज संजोग नहीं कि जिस वक्त अतीक अहमद मारा गया उस वक्त उसे किसी पॉलिटिकल पार्टी का पैटर्नेज नहीं थी। तो दोस्तों, आज बस इतना ही। हम ये कहेंगे कि न्याय होना ही नहीं चाहिए, न्याय होता हुआ दिखना भी चाहिए। राजनीतिक लोगों को कोशिश करनी चाहिए कि राजनीति में मर्यादा, न्याय की धारणा का महत्व बना रहे। राजनीतिक बंदियों की रिहाई का मसला होता, बेगुनाह लोगों की रिहाई का मसला होता, बिल्कुल बात समझ में आने वाली है। लेकिन इस तरह के मसलों पर इतने बड़े-बड़े फैसले करना, और यही नहीं केवल एक ही बात मैं नहीं उठा रहा हूं, मैं तो Bilkis Bano के मामले में भी उठा रहा हूं सवाल कि वहां भारतीय जनता पार्टी का जो की जो दलील थी वो कितनी हास्यास्पद। ब्रजभूषण प्रसाद सिंह के मामले में जिस तरह की दलील है उसे आप क्या कहेंगे? अब देखना है कि सुप्रीम कोर्ट, माननीय सुप्रीम कोर्ट में यह मसला कहां जाता है, इस पर क्या फैसला होता है। तो दोस्तों आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।